दोस्तो अगर आप भी शुम्मन गिल को दुनिया का सबसे खतरनाग खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तो शुम्मन गिल और यशस्वी जैसवाल की बहतरीन बल्लेबाजी और जिम्बापवे की खिलाफ चौथे टी-20 में अतिहासिक और यादकार जीत देखकर हर एक भारतिय नाकरिक का सीना चोड़ा हो गया वही कई बड़े-बड़े खिलाडियों की बीवियों ने भी तारीफ में जो कहा सच बिस सबका दिल जीत लिया तो आखिर अनुषका शर्मा से लेकर रितिका यहां तक की नताशा संजना और देवीशा ने किसे बताया मैच का सुपर हीरो इन सभी पत्यों ने क्या दिल जीत लेने वाला बयान दिया वो तो हम आपको जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है अभिशिक शर्मा और गिल में कौन है सबसे खतरना खिलाडी नीचे कमेंट करके जरूर बताए दोस्तो भारत और जिंबावे के बीच चौथा यानि निर्नायक टी-20 मुकाबला हरारे के मैदान पर खेला गया इस मुकाबले में जिंबावे के टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतिये गेंदबाजों की धचिया उड़ा कर 20 ओवर में भारत के सामने अपने 7 विकेट खोकर 152 रनों का लक्ष खड़ा कर दिया था भारतिये गेंदबाजों ने जबरदस प्रदर्शन दिखाया कहलील एहमत ने दो विकेट छटके वई जिंबावे की तरफ से सबसे अधिक रन कफ्तान सिकंदार रजा ने 46 रनों की पारी खेली इस लक्ष का पीछा करने उतरी भारतिये टीम किसी ने सोचा भी नहीं था कि जैसवाल और गिल की चोड़ी मैदान पर उतरते ही टांडम बचाना शुरू कर देगी दोनों बल्लेबाज प्रचंट रूप से नज़र आ रहे थे पहले ही ओवर में जिम्बावे के गिंदबाजों तोट कर प्रहार करना शुरू कर चुके थे पांच ओवर में ही टीम के स्कोर को 50 रनों के पास पहुझा दिया था जैसवाल भी अपनी तूपानी अंदाज में बैटिंग कर रहे थे हर गेंदबाजों को बेरहमी से कूटते हुए नजर आए देखते ही देखते उन्होंने अपना अर्दश्य तक भी ठोक दिया था भारत का स्कोर रॉकेट के रफ्तार की तरहा आगे पढ़ रहा था दस ओवर में ही टीम का स्कोर 100 रनों के पास पहुझ गया था और भारती टेम जीत की दहलीस तक पहुझ गई इन दोनों बल्लेबाजों ने अकेले ही टीम इंडिया को दस विकेट से कभी ना भूलने वाली जीत दिला दी और जिंबाववे को हार का स्वात चक कर सीरीज को बड़े ही आसानी से अपने नाम कर लिया भारत की जीत देखकर पूरा हिंदुस्तान खुशी से जूम उठा हर तरफ खिलाडियों की तारीफ होने लगी वहें खिलाडियों की पत्निया भी बेहत खुश थी शुमन गिल और जैसवाल की बल्लेबाजी पर तो अनुषका ने अपना पूरा प्याल लुटा दिया वहिरितिका ने भी दिल जीत लेने वाला बयान दिया संजना और देवीशा ने भी बयान देते हुए हर किसी को हैरान कर दिया तो चलिए अब हम आपको उनकी सभी की पत्नियों का बयान सुनाते हैं क्या कुछ भारत की जीत के बाद उन्होंने कहा है विराट की पत्नी अनुषका ने भारत की जीत के बाद कहा भारती युवा टीम ने कमाल कर दिखाया Zimbabwe के गेंदबासों की धजिया उड़ा दी ऐसी कुटाई तो हमने आज तक पूरे इतिहास में नहीं देखी थी जैसवाल और गिल की मैं जितनी भी तारिफ करूँ उतनी कम है वो तो रोहित कोहली से भी खतरनाक हैं उनके आगे गेंदबास थर-थर कापते हैं हम चाहते हैं इसी तरह गिल्ड बल्ले बाजी करते रहें और भारत का नाम रोशन करें वेल ड़न प्लेयर्स गिल्ड को सीरीज जीतने की बहुत बहुत बढ़ाई साथी रोहित शर्मा की पतनी रितिका ने भारत की युवा टीम को बढ़ाई देते हुए कहा वा के शांदार जीत है सभी युवा खिलाडियों को जीत की बहुत बहुत बढ़ाई और जैसवाल ने तो मेरा दिल जीत लिया वेल डन बॉइस गिल्ड को सीरीज जीतने की बहुत बहुत बढ़ाई जैसवाल ने अपने बल्लिबाजी से हर किसी को अपना बना लिया आज तक हमने ऐसी कुटाई नहीं देखी थी जस तरह से जैसवाल ने जिम्बावे के गेंदबासों की करी है वही जस्पृत बुम्रहा की पतनी संजना ने भी बयान देते हुए कहा है कि ये भारत के लिए बड़ी जीत है किसी टीम को उनके घर में हराना आसान नहीं होता है लेकिन युवा खिलाडियों ने ये कर दिखाया दस विकेट सीटी में इंडिया ने ये मैच जीत लिया क्या जबरदस प्रदर्शन दिखाया जैसवाल और गिल ने मेरा देल जीत लिया मैं जितनी भी तारिफ करूं इन दोनों की उतनी कम है ये दोनों भविश्य में भारत के स्टार खिलाडी बन सकते है साथि सूर्यकुमार यादव की पतनी देवीशा ने भी भारती युवा खिलाडियों की तारिफ में कहा मैं तो युवा खिलाडियों का प्रदर्शन देखकर पूरी तरहा से हैरान हूँ आज तक हमने ऐसी जीत नहीं देखी युवा खिलाडियों ने कमाल कर दिखाया जिमबाब में मैं उनकी धर्ती पर हराया ऐसा करना आसान नहीं होता है लेकिन हमारे लड़कों ने कर दिखाया मैं जितनी भी तारीफ करूं उतनी कम है सभी खिलाडियों ने अपना योगदान दिया मुझे पूरी उम्मीद है कि भारती ये सीरीज जीत जाएगी जीत की बहुत बहुत बढ़ाई तो दोस्तो देखा आपने किस तरहा से भारती योबा खिलाडियों की हर तरफ तारीफ हो रही है और खिलाडियों की पत्निया भी योबा खिलाडियों के लिए तारीफों के कसीदे पढ़ने लगी लेकिन दोस्तो आब आपको क्या लगता है शुब मंगिल और यशास्वी जैसवाल में कौन है सबसे खतरनाक पर लिबास नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही शांदार खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद